नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। आज इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं monthly food cost chicken tikka की। मैं आपको यहाँ पे एक पर्टिकुलर आइटम की food Cost के बारे में बोल रहा हूँ। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, जब भी हमारे मेन्यूज़ होते हैं कुछ आइटम उसमें से बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, उसमें से एक आइटम है हमारा चिकन टिक्का, और मैक्सिमम चिकन टिक्का हमारा बहुत ही ज़्यादा सेल्स होता है या बिकता है। तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि भाई पूरे मंथ में मैंने चिकन टिक्का कितने का बनाया है या मुझे उसको बनने में कितना पैसा लगा है। जब हम Recipe Cost की बात करते हैं तो हम लोग सिंगल रेसिपी की बात करते हैं। यहाँ पे मैं आपको तभी किलो के हिसाब से बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप भी पूरे मंथ में जो भी आपने चिकन टिक्का के ऊपर खर्च किया है उसकी कैलकुलेशन आप कर पाओ। ये मेरी रेसिपी है जो कि मैंने कहीं यूज़ करी थी। आप अपनी रेसिपी या रेसिपी तो नहीं, आप जो इंग्रेडिएंट की लिस्ट है आप अपनी रेसिपी के अनुसार उसको कर सकते हो। यहाँ पे प्रैक्टिकली हम लोगों ने ये करके इसको सॉल्व किया था। दूसरा, यहाँ पे जो भी ये पूरी शीट है ये मैंने हाथ से बनाई है पूरी की पूरी। इसकी एक एक्सेल शीट है जो कि वीडियो के नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में होगी, आप क्लिक करके उसको वहाँ से लेके आराम से देख भी सकते हैं और फिर सेम चीज़ को आप अपने आउटलेट पे भी यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने चिकन टिक्का बोला, यहाँ पे समय समय पर और भी चीज़ें आती रहेंगी ताकि आपके ऑपरेशंस अच्छे से स्मूथ से चल पाएँ और आप सारी चीज़ों को सीख पाएँ। तो चलिए बाकी बाकी मैं वीडियो को आगे बढ़ाऊं। हमारी एक और यहाँ पे एक सर्विसेज आप बोल सकते हो, एक बुक है हमारी, मैं एक तरीके से ये प्रोग्राम आप बोल लीजिए उसको, जिसमें कि हम लोग सारी प्रकार की कॉस्टिंग्स को निकालना सिखाते हैं, उनके बारे में बताते हैं, जो कि आपके ऑपरेशंस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। साइड में उसका यहाँ पे पिक्चर आ रही होगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप लोग वहाँ से जाके उसको ले सकते हैं। चलिए जी, अब स्टार्ट करते हैं चिकन टिक्का। अब यहाँ सबसे पहला जो कॉलम है, सेम आपके एक्सेल शीट जो आप लोग लोगे उसमें भी होगा, इंग्रेडिएंट है, ठीक है जी। दूसरा है U O M. U O M का मतलब है यूनिट ऑफ मेजरमेंट, किस आ, किस उसमें हम उसको तोल रहे हैं। बेसिकली हम लोग यहाँ पे उनको एम एल में और ग्राम में तोल रहे हैं। तीसरा है हमारी क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी मैं ले रहा हूँ पूरे मंथ के अंदर, ठीक है जी। उसके बाद रेट है, कितना रेट मुझे लगाया लगाया है वेंडर ने उसके लिए। और चौथा है अमाउंट, कि भाई मैंने कितना अमाउंट पे किया है वेंडर को। अब यहाँ सबसे पहले जैसे चिकन टिक्का के हम लोग अंदर चिकन बोनलेस थाई यूज़ करते हैं। सी C H C H I X का मतलब होता है चिकन बोनलेस थाई। यहाँ पे ये मैं ग्राम में ले रहा हूँ और मैं मैं ले रहा हूँ यहाँ पे हज़ार ग्राम। हज़ार ग्राम का मतलब एक किलो होता है। अगर आप पूरे महीने में तीस किलो यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पे तीस हज़ार ग्राम लिखेंगे। अगर पचास किलो यूज़ कर रहे हैं तो पचास हज़ार ग्राम लिखेंगे। आपको ग्राम में ही लिखना है क्योंकि यहाँ पे मैंने ग्राम डाला है। और इवन जब अगर आप इसको ती, तीस किलो को सिर्फ तीस लिख देंगे तो पूरी कैलकुलेशन ही गड़बड़ा जाएगी। तो अगर आपको सबको ग्राम में कन्वर्ट करके या एम एल में कन्वर्ट करके ही लिखना है एक्सेल शीट में, क्योंकि जो आपको मैंने नीचे शीट दी है उसमें भी सारा का सारा सेम यही फॉर्मेट या फार्मूले हैं।
उसके बाद जो चिकन थाई का जो रेट था मेरा था वो two ninety seven rupees पर के जी और मैंने एक किलो लिया है तो, और एक किलो मतलब एक हज़ार ग्राम, तो ये मेरा हो गया टू नाइन्टी सेवन रुपीज़ का। तो पहला हमारा ये हो गया। दूसरा मैंने यहाँ पे लिया है जीजी, मतलब जिसका कि मतलब होता है जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट, आ, ये भी मैंने ग्राम में लिया है, साठ ग्राम मैंने लिया है यहाँ पे। और जो उनका रेट मुझे पड़ा था सत्तर रुपये पच्चीस पैसे पड़ा था। अब सत्तर रुपये पच्चीस पैसे जो मेरा था पर केजी के हिसाब से था, अगर मैं उसमें से साठ ग्राम लेता हूँ तो वो मुझे पड़ेगा चार रुपये इक्कीस पैसे का। आप कैलकुलेशन भी कर सकते हैं इसकी अपने कैलकुलेटर के ऊपर या अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के ऊपर। मोबाइल भी यूज़ कर सकते हैं, ये सारे काम मैं मोबाइल से ही करता हूँ। तीसरा है हमारे यहाँ हंकड़, जिसको कि हम लोग टंगावा दही बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने, यहाँ पे जो मैंने क्वांटिटी ली है वो ली है मैंने तीन सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम मैंने लिया है दही। साठ रुपये किलो मेरा दही है, ठीक है जी। और साठ रुपये किलो मेरा दही है, तीन सौ ग्राम मैंने दही लिया है तो उसका प्राइस आया है मेरे को अठारह रुपये। अठारह रुपये का दही मैंने लिया है एक किलो चिकन टिक्का के अंदर। उसके बाद मेरा है यहाँ पे जीरे का पाउडर, जी जीरा पी डब्ल्यू डी पाउडर, ये भी मैंने ग्राम में लिया है। दस ग्राम मैंने यहाँ पे जीरे का पाउडर लिया है, जिसके कि एक किलो की कीमत यहाँ पे मेरी फोर फोर्टी सिक्स, चार सौ छियालीस रुपये है। और अगर मैं दस ग्राम ले रहा हूँ तो जो इसकी प्राइसिंग हो जाएगी वो हो जाएगी मेरी चार रुपये छियालीस पैसे। चार रुपये छियालीस पैसे मुझे पड़ रहा है दस ग्राम का, और इसका जो एक किलो का प्राइस है वो है चार सौ छियालीस रुपये। इसके बाद मैंने ली है मिर्च, कश्मीरी मिर्च, ये भी मैंने ग्राम में ली है, बारह ग्राम मैंने यहाँ पे मिर्च यूज़ करी है। अब यहाँ जो मिर्ची का मेरा पर केजी का जो रेट है वो है मेरा फोर नाइन्टी थ्री रुपीज़, चार सौ तिरानवे रुपये का या फोर नाइन्टी थ्री रुपीज़ का मुझे एक किलो मिर्ची का पैकेट पड़ता है। अगर मैं उसको बारह ग्राम के लिए कन्वर्ट कर दूँ तो मेरा पाँच रुपये इक्यानवे पैसे, लगभग छः रुपये या पाँच रुपये इक्यानवे पैसे हो जाता है मेरा बारह ग्राम का। उसके बाद ऑयल आया है, ऑयल को मैंने यहाँ लिया है एम एल, एम एल के अंदर मैंने लिया है मिलीलीटर इसको कि हम लोग बोलते हैं। तो मैंने एक किलो के लिए यहाँ पे पचास ग्राम मैंने तेल इस्तेमाल किया है, पचास ग्राम मैंने तेल इस्तेमाल किया है। और इसका जो एक लीटर का जो रेट है वो है मेरा नाइन्टी सिक्स रुपीज़ या छियानवे रुपये। तो अगर मैं इसको कन्वर्ट करता हूँ तो यहाँ पे लगभग चार रुपये अस्सी पैसे करीब मुझे पड़ते हैं अपने तेल के लिए, जो कि पचास एम एल मेरा आता है। सबसे लास्ट में यहाँ पे सॉल्ट, सेकंड लास्ट है हमारा सॉल्ट। सॉल्ट मैंने लिया है यहाँ पे अस्सी रुपये का, सॉल्ट लिया है मैंने यहाँ पे अस्सी ग्राम, माफ़ कीजिएगा अस्सी ग्राम मैंने सॉल्ट लिया है। और सौ और सॉल्ट के एक ग्राम की, की जो कीमत है मेरी है इक्कीस रुपये का पर किलो हमें या पर पैकेट हमें पड़ता है। और मैं अगर मैं कन्वर्ट करूं तो एक रुपये, वन रुपीज़ सिक्सटी एट पैसा मुझे पड़ रहा है मेरे कितने का, मेरा अस्सी ग्राम का, ठीक है जी। इसके बाद सबसे लास्ट मैंने लिया है यहाँ पे गरम मसाला। गरम मसाला हमने लिया है यहाँ पे चालीस ग्राम, चालीस ग्राम गरम मसाला लिया है। गरम मसाला बड़ा महंगा आता है, सात सौ पचास रुपये इसका पर के जी का प्राइस है। तो चालीस ग्राम मेरा लगभग पड़ जाता है मेरा यहाँ पे तीस रुपये का। तो ये जो रेसिपी है ये चिकन टिक्का की है, ठीक है ना। इसके साथ जो साइडिंग वाइडिंग जाती है वो सब कुछ अलग है, हम लोग सिर्फ यहाँ पे प्योरली चिकन टिक्का की बात कर रहे हैं, तो कंफ्यूज मत होना।
अब जब मैंने ये सारी क्वांटिटी ले ली, हज़ार ग्राम, साठ ग्राम, तीन सौ ग्राम, दस ग्राम, बारह ग्राम, पचास ग्राम, अस्सी ग्राम और चालीस ग्राम, तो ये सारी की सारी टोटल करके मेरी हो जाती हैं पंद्रह सौ बावन ग्राम। ठीक है जी, ये आप ध्यान रखना, ये मेरी जो मेरी जो क्वांटिटी हो जा रही है जिनको कि मैं कुक करने में डाल रहा हूँ वो मेरी हो जाती है पाँच सौ, पाँच सौ, एक, एक हज़ार पाँच सौ बावन ग्राम। सेम जब आप लोग दाल वगैरह कुछ भी यूज़ करोगे तब आप अपने ना वाटर का भी आ, आ, कुछ ना कुछ पैसा रख लेना। जैसे आप बोलते हो कि मैं दाल बना रहा हूँ, मैंने तीन लीटर पानी डाल दिया, तो तीन लीटर को भी आप यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा, आपका तीन हज़ार एम एल आ जाएगा। तीन लीटर मतलब तीन हज़ार एम एल आ जाएगा और उसका कुछ ना कुछ आप चाहे दो रुपये तीन रुपये प्राइस रखना रखना ज़रूरी है आपको हर एक चीज़ का। अब यहाँ पे पंद्रह सौ पंद्रह सौ बावन जो हमारा टोटल इसका क्वांटिटी हो जा रहा है, वजन हो जा रहा है। ठीक है जी। अब इसके बाद जो अमाउंट मैंने खर्च करा है वो है मेरा तीन सौ छियासठ रुपये। यहाँ सबसे लास्ट में अगर आप देखेंगे तीन सौ छियासठ रुपये मैंने खर्च कर दिए हैं। ठीक है जी, इस पूरे इसको, इसमें इसमें मेरे किसी भी प्रकार की मेरी फ्यूल व्यूल कुछ नहीं है, सिर्फ प्योरली food Cost ही है हमारी। food Cost का मतलब सिर्फ फूड होता है, फ्यूल कॉस्ट, ये कॉस्ट, वो कॉस्ट, सब कुछ अलग होता है। अब हमारे पास यहाँ पे दो फिगर हैं, पंद्रह सौ बावन और तीन सौ छियासठ रुपये इकहत्तर पैसे। ठीक है जी, एक क्वांटिटी है, दूसरा अमाउंट है। अब जब मैंने ये सारी चीज़ों को मैरिनेट करके तंदूर वंदूर में पकाया, जो भी मेरी रेसिपी है, चाहे मेरे पास कोयले का तंदूर है या मैं ओवन में पका रहा हूँ या मैं तवे में पकाता हूँ, वो आपके ऊपर है। तो पकने के बाद जो मेरी यील्ड आई है, ये हमने प्रैक्टिकली करके देखा था कि वो बारह सौ दस ग्राम हुआ था। हो सकता था कि अगर हम इसको थोड़ा ज़्यादा कुक करते तो हो सकता था कि सिर्फ हज़ार ग्राम ही रह जाए और पाँच सौ ग्राम कम हो जाए, पर उस समय जो हमने प्रैक्टिकली करा वो हमारा हुआ बारह सौ दस ग्राम। तो आपको भी सेम अपने चिकन टिक्का को पका के देखना है और पकने के बाद कितना हो जा रहा है। तो मेरा जो चिकन टिक्का हुआ था बारह सौ दस ग्राम हुआ था, आपका कुछ और हो सकता है। ठीक है, तो अब मैं क्या करूँगा इसके बाद, अब मेरे पास जो चिकन टिक्का है वो है बारह सौ दस ग्राम और उसकी कीमत है मेरी कितनी, तीन सौ छियासठ रुपये, जो कि मुझे पड़ रही है। अब यहाँ पे मुझे ये तो मालूम है कि भाई बारह सौ दस ग्राम का तीन सौ छियासठ हो रहा है, पर अगर मैं इसको पर केजी के हिसाब से बोलूँ कि भाई मुझे पर केजी के हिसाब से मैंने एक महीने में इतना बेच दिया है, तो वो कैसे होगा। तो यहाँ पे हम उसके लिए वन के जी की कॉस्ट निकालने की कोशिश करेंगे। अब ये वन के जी की कॉस्ट कैसे आएगी, उसके लिए फार्मूला यहाँ है, मैं थोड़ा और साइड हो जाऊँगा ताकि आप लोग देख पाओ। यहाँ मेरे पास जो टोटल अमाउंट है, टोटल अमाउंट कितना है मेरा, तीन सौ छियासठ रुपये है। नीचे है मेरी यील्ड, यील्ड का मतलब होता है बारह सौ दस ग्राम, जो मैंने प्रैक्टिकली करके प्रैक्टिकली करके देखा था। ठीक है जी, तो मैं आपस में इनको डिवाइड कर दूंगा और थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दूंगा। थाउजेंड क्योंकि थाउजेंड का डिनोट करता है हमारे यहाँ पे एक किलो को, थाउजेंड ग्राम मतलब एक किलो, तो मेरा आ जाएगा तीन सौ दो रुपये। ठीक है जी, तो अगर मैं तीन सौ छियासठ ऊपर रख देता हूँ, नीचे की तरफ मैं बारह सौ दस ग्राम रख देता हूँ और मैं थाउजेंड से उसको डिवाइड कर देता हूँ, मल्टीप्लाई कर देता हूँ आपस में डिवाइड और मल्टीप्लाई, तो मेरा तीन सौ दो रुपये आ जाएगा। सेम उसी प्रकार से अगर आपका चिकन टिक्का <clears throat> बनने के बाद सिर्फ हज़ार ग्राम रह जाएगा तो आपको तीन सौ छियासठ को हज़ार से आपको उसको डिवाइड करना पड़ेगा और हज़ार से ही उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जो कि तीन सौ छियासठ रुपये ही आ जाएगा। अब यहाँ पे जो एक किलो की कीमत हो गई है तीन सौ दो रुपये हो गई है। अब आप इसको चाहें तो दुगना, मतलब कि मान लीजिए छः सौ चार रुपये का बेच सकते हैं या नौ सौ रुपये का बेच सकते हैं, वो आपके ऊपर है, पर ये एक किलो की बात है यहाँ पे, तो आपको एक किलो का प्राइस पता करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी था।
तो इस प्रकार से <clears throat> आप अपनी सारी की सारी कॉस्टिंग निकाल सकते हैं। जैसे कि मैंने दाल की बोला, बट जैसे मैंने बोला पानी वानी सब आपको ज़रूर इंक्लूड करना है। इवन अगर आप कोई सब्जी ले रहे हो, सब्जी मैं बोलता हूँ आप प्याज ले रहे हो, तो प्याज आप जो कटे वाले ले रहे हो वो उसको नहीं लिखना है आपको। अगर आप प्याज साबुत वाले जो विद छिलके के साथ, अगर मैं बोलता हूँ कि भाई मैंने इस डिश के अंदर इतने प्याज डाल दिए हैं, तो उस प्याज को आप तोल लीजिए, छिलके के साथ तोल लीजिए, क्योंकि उसके अंदर आपके छिलके का भी जो प्राइस इंक्लूड हो रहा होगा। बट ये ना हो कि आप बोलते हैं कि भाई मैं एक किलो प्याज ले रहा हूँ और एक किलो प्याज आप छिले वाले यूज़ कर रहे हो, तो उसमें गड़बड़ हो जाएगी, फिर आपकी कॉस्टिंग गड़बड़ आ जाएगी। तो जो भी आप एक्चुअल में कर रहे हो, फिजिकली कर रहे हो, वो आप कीजिएगा। जैसे कि मेरा यहाँ पे कुक करने के बाद बारह सौ दस ग्राम आया, हो सकता है आपका सिर्फ हज़ार ग्राम आए, हो सकता है कि आपका सेम भी आ जाए, मे बी आप कुछ मिक्सिंग विक्सिंग कर दो, वो भी लोग करते हैं, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें, बाकी जो इसके ये वाली शीट है वो नीचे लिंक में आपको मिल जाएगी, उसे आप देख लेना। और इसके अलावा कॉस्टिंग से रिलेटेड कुछ भी हो या फूड इंडस्ट्री से रिलेटेड कुछ भी हो, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, व्हाट्सएप पे कनेक्ट कीजिएगा, ताकि हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाएँ। और जो मैंने आपको ऑल अबाउट food Cost के बारे में जो मैंने बोला, आप वो नीचे ले से वहाँ से ले सकते हो और नई नई चीज़ें सीख सकते हो। इवन उसमें आप जो हमारे हमसे कनेक्ट रह के भी नई नई जो भी आपको डिफ़िकल्टीज होती होती रहती हैं डे टू डे आपकी एक्टिविटीज़ में, उसमें भी हमारी हेल्प ले सकते हो, क्योंकि हम भी वहीं से सीखते हैं, हमें भी पता चलता है भाई मार्केट में क्या चल रहा है और हम उसके हिसाब से उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं। फिर मिलेंगे एक नई क्लास में एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।